So good morning to all. Welcome to Learners Academy. And this is exercise number 11.3, introductory part 3 और 4. Part, part 4 है शायद। बेटा पहले दिन तो केवल नॉर्मल फॉर्म में इक्वेशन बनाई, दूसरे दिन बची हुई दो फॉर्म बनाई, कल फिर एक्स्ट्रा चीजें डिस्कस करी, आज दो, है ना, तो पार्ट 4 है बेटा ये, है ना। मतलब दो पार्ट तो इक्वेशन बनाने में लगे और दो पार्ट एक्स्ट्रा थिंग्स को डिस्कस करने में लगे। And today 100% it will be the last part, है ना। अपने को दो ही टॉपिक बचते हैं अब हमारे, क्या, distance of a point from a plane and distance between two parallel planes, right. चलो आ जाइए, सब कुछ छोड़ छाड़ के इधर आ जाइए। मैं आपके लिए एक थ्री डी प्लेन तैयार करता हूं और फोकस हियर बेटा, focus here. Let's say this is a three D plane, let's say it is my three D plane, Y axis, X axis and Z axis, ठीक है। This is my three D plane, X Y Z. अब टॉपिक का नाम है कि एक पॉइंट से एक प्लेन की डिस्टेंस कैसे निकाली जाती है, distance of a point from a plane. अब जब जब, आज से नहीं, आज से नहीं, क्लास नाइन्थ से बच्चों को मैं समझाता हुआ आ रहा हूं, आपको भी समझाया होगा कभी ना कभी कहा कि जब भी, भी डिस्टेंस पॉइंट से नापी जाती है तो वो बाय डिफॉल्ट अगर वो ना कहे तो Perpendicular डिस्टेंस होती है। क्या होती है? Perpendicular. जैसे ये मान लो ये टेबल एक प्लेन है, ये एक पॉइंट है, ये मेरा टिप है जो ये पॉइंट है, यहां से इसकी टेबल की दूरी चाहिए, प्लेन से पॉइंट की दूरी चाहिए, तो कोई ऐसे भी नापेगा, कोई ऐसे भी नापेगा, कोई ऐसे भी नापेगा, कोई वैसे भी नापेगा। मैं कहूंगा जब तक कुछ नहीं गिवन है Perpendicular नापो ना, Perpendicular सीधा नापो ना, सीधा। भाई मुझे उस दीवार को टच करना है, मैं ऐसे जाके क्यों टच करूं? मैं ऑब्वियसली कम से कम समय में काम करूंगा तो मैं सीधा जाऊंगा। तो बाय डिफॉल्ट क्या होती है? Perpendicular. Perpendicular शॉर्टेस्ट होती है, Perpendicular हमेशा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होती है। तो जब तक वो ना कहे तब तक हमको यहाँ पे Perpendicular ब्रैकेट में लिख देता हूं कि it is actually what, perpendicular distance, ठीक है। तो टॉपिक इंट्रोडक्शन हो गया, भाई करना क्या है, है ना, फॉर्मूला Derivation की तरफ चलते हैं हम। तो let's say this is my plane, let's say, uh, this is my plane, ऐसे बना दूं चलेगा, थोड़ा पैरेललोग्राम फॉर्म दूं क्या, ये लो चलो थोड़ा पैरेललोग्राम फॉर्म देता हूं ताकि थोड़ी फीलिंग आएगी ये प्लेन है, है ना, ठीक है। ये एक प्लेन है, ठीक है बेटा। अब मैं क्या कर रहा हूं, एक पॉइंट मार्क कर रहा हूं यहाँ पर, ये मेरा पॉइंट है, इस पॉइंट से इस प्लेन की दूरी बता दो, ये पूछ रहा हूं मैं आपसे। और अभी अभी मैंने आपको कहा कि जब मैं पॉइंट से प्लेन की दूरी पूछूंगा तो मैं आपसे Perpendicular डिस्टेंस पूछूंगा। क्या पूछूंगा? तो लेट से ये इस पॉइंट पे आके फुट ऑफ the Perpendicular ये है और मैं ये दूरी आपसे पूछना चाह रहा हूं, ठीक है। पॉइंट का नाम रख देता हूं मैं ए, और पॉइंट गिवन होगा ना, दूरी पूछ रहा है तो कोऑर्डिनेट्स गिवन होंगे ए के, तो x one y one z one, मान लो ये पॉइंट गिवन है एक्स वन वाई वन, तो चीजों को शुरुआत से ही शॉर्ट आउट करते चले, y one and z one. और प्लेन भी गिवन होगा भाई, प्लेन से पॉइंट की दूरी पूछ रहा है तो प्लेन और पॉइंट तो देगा। प्लेन कैसे देता है? इक्वेशन से, इक्वेशन बनानी आती है, अब बनी बनाई मिलेगी। तो इक्वेशन हमको जो मिलेगी, सुनना ध्यान से, लेट से वेक्टर फॉर्म में मिलेगी। अब वेक्टर फॉर्म में इक्वेशन हमको दो तरीके से मिल सकती है, vector r dot n cap equal to small d और vector r dot capital N vector equal to capital D, दो तरीके से मिल सकती है। अब सुनना ध्यान से जो मैं कहने वाला हूं, इसके डेरिवेशन के लिए, इसके डेरिवेशन के लिए एक बार के लिए आप मान लो आपको इक्वेशन इस फॉर्म में गिवन है, आपको अगर सर मिलती नहीं है कभी, वाकई में नहीं मिलती, हमेशा इक्वेशन इस फॉर्म में मिलती है, वो स्मॉल डी होता ही नहीं, मतलब एन कैप नहीं मिलता है, यहाँ पे वेक्टर एन देता है। कोई बात नहीं, अगर इस फॉर्म में मिलती है तो इधर से इधर डिराइव नहीं कर सकते क्या, मैग्नीट्यूड से डिवाइड करके, तो कभी भी इसमें कन्वर्ट कर लेंगे ना। मान लो दे रखी है या आपने कन्वर्ट कर ली, कुल मिला के आप इस फॉर्म पे आ गए, आ गए, तो अब वाली इस वाली फॉर्म को मैं हटा देता हूं, अब इस वाली फॉर्म को मैं हटा देता हूं। इसकी इक्वेशन किस फॉर्म में गिवन है बताओ मुझे, अभी अभी मैंने बताई, यस, इधर मार्क कर देता हूं। इसकी इक्वेशन मुझे गिवन है कुछ इस तरीके से, आ, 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 vector r dot n cap equal to small d, इस फॉर्म में मुझे इक्वेशन गिवन है इसकी बेटा। तो अगर इस फॉर्म में मुझे इक्वेशन गिवन है, इसका मतलब अगर मैं इससे नॉर्मल वेक्टर ड्रॉ करूं, अगर मैं इससे नॉर्मल वेक्टर ड्रॉ करूं तो ये इस नॉर्मल वेक्टर का ही यूनिट वेक्टर है एन कैप। इस फॉर्म में इक्वेशन गिवन है तो यहाँ जो भी है वो यही वाला वेक्टर है, ओरिजिन से बनाने वाला, ओरिजिन से बनने वाला यही वाला वेक्टर है। तो मैं कह सकता हूं कि ये वाला जो वेक्टर है इसका यूनिट वेक्टर एन कैप है, है ना। और यही तो दूरी डी है, डिस्टेंस फ्रॉम the origin, यही तो दूरी क्या है, डी है, है कि नहीं है बोलो। इस फॉर्म में इक्वेशन समझिए ना हमने ढंग से, मतलब क्या होता है, यही दूरी क्या है मेरी, डी। समझ गए, ठीक है, यहां तक सबको सम, तो सब कुछ समझ में आ गया। अब सुनना ध्यान से, इधर आओ खुशी, इधर आओ, देखो इस प्लेन को पकड़ो, ठीक है, ये प्लेन है यहाँ पे, ये मैं ओरिजिन हूं, है ना, and there is a point there, ठीक है, थोड़ा इधर आओ, थोड़ा आगे लाओ ताकि कैमरे में है ना, there is a point there, और उस पॉइंट से मुझे इस प्लेन की Perpendicular दूरी चाहिए, मैं ओरिजिन हूं यहां से, तो ओरिजिन से मैंने नॉर्मल वेक्टर बनाया। नॉर्मल वेक्टर एक तरीके से वो बताया था ना मैंने, पनीर टिक्का वाली स्टिक जिसके अंदर ये प्लेन फंसा हुआ है। फंसा हुआ है। मैंने उस स्टिक को आगे कंटिन्यू करके एक प्लेन और फंसा दिया, एक पनीर टिक्का और फंसा दिया। यानी अब ये दोनों प्लेन पैरेलल है पैरेलल है। अब वो प्लेन मैंने पता है कहाँ रखा? उस पॉइंट पे। उस पॉइंट से पास होता हुआ एक प्लेन बनाया जो इस प्लेन के पैरेलल है। आपने कहा उस पॉइंट से पास होता तो हज़ारों करोड़ों प्लेन बन सकते हैं। मैंने कहा इससे पैरेलल भी तो बना, तो यूनिक बनेगा, तो यूनिक बनेगा। तो अब इस प्लेन और इस प्लेन के बीच की दूरी ही उस पॉइंट और इस प्लेन के बीच की दूरी होगी। मानते हो? इस प्लेन और उस प्लेन के बीच, क्योंकि दोनों पैरेलल है तो इन दोनों के बीच में बराबर दूरी होगी एनी टाइम। तो इस प्लेन और इस प्लेन के बीच की दूरी निकाल लूँ तो उस पॉइंट और उस प्लेन के बीच की दूरी निकल जाएगी। बैठिए, समझ आया? तो मैंने क्या किया, इस प्लेन से पास होता हुआ एक, thank you so much खुशी, है ना, इस प्लेन से पास होता हुआ मैंने एक Parallel वेक्टर बनाया। अब इमेजिन करो बेटा थ्री में ये Parallel वेक्टर बन रहा है, इस पॉइंट से पास होता हुआ, है ना, Parallel वेक्टर बन गया। थोड़ा सा ऊपर बनाना पड़ेगा क्योंकि वो नॉर्मल वेक्टर भी उससे पास थ्रू करवानी है मुझे। थोड़ा सा ऊपर बनाओ, यहाँ बनाओ, समथिंग लाइक दिस, ऐसे मान लो बन गया, ठीक है। अब सुनो, तो ये नॉर्मल वेक्टर आगे तक जाएगी भाई, फंसेगा तो उसी में, पनीर टिक्का फंसेगा तो उस स्टिक को ही कंटिन्यू करके, तो ये नॉर्मल वेक्टर मैंने आगे कंटिन्यू कर दी लाइक दिस। इस पॉइंट को एक बार के लिए हटा रहा हूं, इसको फिर से ड्रॉ करना पड़ेगा। एक्चुअली क्या फिगर शुरू से गलत बन गया थोड़ा सा, थोड़ा ये क्या है, ये प्लेन इधर बनता तो ये प्लेन दूसरा आगे बनता ना, कोई बात नहीं, अब हो गया। तो इस, इस पॉइंट को अपन रीडिफाइन कर देंगे ना वापस। ये पॉइंट तो कहीं पर भी है, इस पॉइंट का क्या है <laughs> ये पॉइंट तो इस प्लेन पे लगाने वाला कोई भी पॉइंट है ना, कि अगर मैं पैरेलल बना रहा हूं, मैं पहले इसको बना देता हूं, है ना। तो लेट से मैंने इसको नॉर्मल वेक्टर को आगे कंटिन्यू कर दिया, ठीक है। तो ये इसका फुट ऑफ द perpendicular था, ये इसका फुट ऑफ द perpendicular है जो ओरिजिन से निकल रहा है, राइट, ठीक है। अब सुनो, यहां से लेके यहां तक डिस्टेंस डी है जो गिवन है, मैं मानता हूं यहां से लेके यहां तक ये टोटल जो डिस्टेंस है, यहां से लेके यहां तक ये, इसको डी डैश मान लो एक बार के लिए, क्या मान लो, डी डैश। तो आप मानते हो डी डैश माइनस डी ही इन दोनों प्लेन के बीच की दूरी है। भाई ये प्लेन उस ये ये प्लेन ओरिजिन से 10 यूनिट दूर है और अगला वाला प्लेन उससे 20 यूनिट दूर है और दोनों पैरेलल हैं, तो उन दोनों के बीच में 10 यूनिट की दूरी होगी अगर दोनों पैरेलल हैं तो। तो मैंने पैरेलल ही ड्रॉ किया बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है। अब आपको क्या करना था, यहाँ पे ये ए पॉइंट था, यहाँ पे कहीं था A point x one Y one Z one इसकी दूरी Perpendicular निकालनी थी इससे राइट लेट से ये इसका फुट ऑफ़ the perpendicular आ गया ए से जब मैंने बनाया तो आप मानते हो आपको ए बी दूरी चाहिए तो ए बी दूरी जो है डी डैश माइनस डी के बराबर होगी, मानते हो? ए बी दूरी क्या होगी? ए बी दूरी क्या होगी? टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक D dash minus D minus D अगर आपने उसी स्टिक में उसको फंसाया है तो तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैंने उसी स्टिक को आगे करके मैंने पैरेलल वेक्टर पैरेलल प्लेन उसी स्टिक में, उसी नॉर्मल वेक्टर में फंसा दिया जाके। ठीक है? तो इसकी, इस वाले, दूर वाले वेक्टर की जहाँ पे पॉइंट रखा हुआ है ओरिजिन से दूरी निकाल लूँ, और दूरी कैसे निकलेगी? जब आपने नॉर्मल वेक्टर फंसा रखा है ओरिजिन से तो उसी की लेंथ उसकी दूरी होगी। ऐसा अपन ने इक्वेशन ऑफ़ वेक्टर से पहली फॉर्म से सीखा नॉर्मल फॉर्म से, और इसकी दूरी तो आपको गिवन है। आपको अगर नहीं कन्वर्ट तो कन्वर्ट कर लेना। कन्वर्ट कर लेना तो स्मॉल डी उसमें से मिल जाएगा। तो कुल मिला के A B equal to D dash minus D ये चीज़ समझ में आ गई आपको। वेरी गुड अब सर मुझे डी तो गिवन होगा। What about D dash तो बेटा अगले प्लेन की इक्वेशन बनाना शुरू करो। ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई, बस अब मुझे सर डी डैश की वैल्यू दे दो। डी डैश की वैल्यू दे दो। आपने कितनी दूर फंसाया उसको? ये प्लेन जो ऑलरेडी गिवन है, ये तो कितनी दूर है, ये तो इक्वेशन से डिराइव हो जाएगा कि ये दस यूनिट दूर है, बीस यूनिट है, डी तो मिल जाएगा। लेकिन what about D dash वो कहाँ से मिलेगा? तो डी डैश निकालने की प्रोसेस में चले कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? तो मैं क्या कर रहा हूँ, अगली वाले प्लेन की इक्वेशन बना रहा हूँ। कैसे बनाऊँगा? अगला वाला जो प्लेन है, वो एक पॉइंट से पास कर रहा है। चेक करो। तो equation of a plane passing through a point and and what और नॉर्मल वेक्टर गिवन है आपको? गिवन है कि नहीं है? ठीक है। तो देखो मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ? अगले वाले या इस ब्लॉक में बना रहा हूँ मैं, इस वाले। मान लो कि ये तो प्लेन था मेरा पाई, जो ओरिजिनली गिवन था, और ये मान लो पाई डैश। तो मैं पाई डैश प्लेन की इक्वेशन बना रहा हूँ, है ना? जो पैरेलल वेक्टर मैंने बनाया, equation of pi dash, equation of pi dash. तो टेल मी, एक प्लेन जो एक वेक्टर से, एक एक पॉइंट से पास हो रहा है और उसका नॉर्मल वेक्टर अगर मुझे गिवन हो तो कैसे बनाते हैं उसकी इक्वेशन? बोल। आर वेक्टर में से वो पॉइंट माइनस करते हैं जो गिवन है। लेट से ये जो पॉइंट है इसका पोजीशन वेक्टर, हाँ तो कहीं से भी आ रहा होता है तो ये भी तो चलेगा, ये भी तो है ना नॉर्मल वेक्टर। कंपलसरी नहीं है यहाँ से आ रहा हो, लेकिन आ रहा है तो उसको क्यों नहीं ले सकता मैं? नॉर्मल वेक्टर तो नॉर्मल वेक्टर है ना। तो R vector minus vector A dot dot N vector, ठीक है। अब सुनो, आप कहोगे सर ये अगला वाला जो एन वेक्टर है ना, ये अगला वाला जो एन वेक्टर है ये यहाँ से कॉपी हो जाएगा, हो जाएगा क्या? दोनों का वेक्टर एन तो सेम है, है कि नहीं है? जो इसका नॉर्मल वेक्टर है वो उसका नॉर्मल वेक्टर नहीं है क्या? तो उस वेक्टर एन की जगह एन कैप लिख दूँ। वैसे तो आपको वेक्टर एन मिलता है, इधर तो चांदी ज्यादा है, यूनिट वेक्टर ही मिल गया आपको। दोनों का यूनिट वेक्टर सेम होगा नहीं होगा? होगा ना। तो इक्वल टू ज़ीरो भी लगाते हैं फिर इसकी इक्वेशन में, ठीक है, फाइन। अब इसको मल्टीप्लाई करो, vector R dot n cap minus vector A dot n cap equal to zero. अब मैं अगर इसको उधर लेके जाऊँ तो क्या बनता है? Vector r dot n cap equal to vector A dot n cap. और अगर मैं इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करूँ, जो ये होती है vector r dot n cap equal to d equal to small d, तो ये उसकी perpendicular दूरी हुई क्या ओरिजिन से? मतलब इस, इसकी उसकी डी मानी तो उसकी डी डैश मानी थी, उसकी डी डैश मानी थी, तो डी डैश की वैल्यू क्या आ गई? Vector A dot n cap, vector A dot n cap, यानी जो पॉइंट गिवन है ना उसको उसके नॉर्मल वेक्टर यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दो, वो उसकी दूरी है और इसकी दूरी तो सीधे सीधे निकल जाएगी, दोनों का डिफरेंस कर दो, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, डी डैश की वैल्यू यहाँ से वहाँ पुट अप करूँगा और मेरे को डिस्टेंस बिटवीन दिस मिल जाएगा। डी डैश की वैल्यू क्या है बोलो फिर से? A vector dot n cap, yes, A vector dot n cap minus D. और कहीं ये सब कुछ करने में नेगेटिव ना आ जाए तो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है, तो मॉडुलस लगा दूँगा, ठीक है। तो ये मेरा डायरेक्ट फॉर्मूला तो बन गया, बन गया। अब बस इस फॉर्मूला में एक ही कमी है, एक ही कमी है, बन चुका है मेरा। आप चाहो तो ये फॉर्मूला याद रख सकते हो, है ना, बट इसमें एक देखो आपको वेक्टर ए कहाँ से मिलेगा, ये भी सोच लिया करो, फॉर्मूला बनने के बाद चीजें कहाँ से मिलेंगी। वेक्टर ए कहाँ से मिलेगा, जो पॉइंट गिवन है, एन कैप कहाँ से मिलेगा, जो प्लेन गिवन है उसका यूनिट वेक्टर, और डी क्या है, वो जो प्लेन गिवन है उसकी डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन, उसकी डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन। तो मैं ये मानता हूँ कि सर आपने तो सारी चीज ये अज्यूम करके कर ली कि ये जो प्लेन आपको इसी फॉर्म में दिखाई देगा, लेकिन ये प्लेन तो सर एक्चुअली है ना 99.9% ये इस फॉर्म में दिखाई देता है, तो इसको इस फॉर्म से कन्वर्ट करने के लिए आपको मैग्नीट्यूड ऑफ एन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैं फॉर्मूला में थोड़ा चेंजेस कर रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, फाइनल फॉर्मूला लिख रहा हूं आपके सामने। वेक्टर ए मिलेगा, चलो तेरे को एन कैप नहीं मिलेगा, तेरे को वेक्टर एन तो मिलेगा, चलो तेरे को माइनस डी नहीं मिलेगा, माइनस कैपिटल डी तो मिलेगा। भाई इस फॉर्म में इक्वेशन मिलेगी तो ये दोनों चीजें तो मिलेंगी। इसको आप मैग्नीट्यूड ऑफ एन से डिवाइड कर दो, मैग्नीट्यूड हमेशा वैसे ही पॉजिटिव आएगा, और ऊपर आप मॉडुलस कर देना please. This is the distance A P, final formula. Vector A मत ले उसका यूनिट वेक्टर, जैसा है वैसा ले ले, पूरा ऐसे डायरेक्शन रेशियोज के फॉर्म में ले ले, उसका इक्वल टू डी जो भी लिखा हुआ है वो ले ले, इक्वल टू डी जो लिखा हुआ है वो भी ले ले। अच्छा एक चीज और सुनो, एक चीज और सुनो, जब भी अपन लिखते हैं ना vector r dot n vector equal to d, तो वो डी वहाँ पे पॉजिटिव होता है, क्योंकि या तो वो डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन होता है या फिर उसको रिप्रेजेंट करने वाला कोई नंबर होता है, तो वो पॉजिटिव होगा। तो इन केस अगर वो नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव बनाना पड़ेगा multiplying throughout by minus one. आप इधर नॉर्मल वेक्टर के डायरेक्शन रेशियोज नेगेटिव ले लो, उधर डी नेगेटिव मत लेना। तो अगर इधर नेगेटिव आ जाए तो मल्टीप्लाई करते इधर नेगेटिव उधर पॉजिटिव हो जाएगा ना, समझ में आई बात? यानी कि ये फॉर्मूला स्पेसिफिकली उसी चीज के लिए डिजाइंड है जब डी पॉजिटिव हो। क्योंकि देखो माइनस डी कर रहे हो बेटा, माइनस डी कर रहे हो, क्या कर रहे हो? माइनस डी। तो इन केस मान लो आपने डी माइनस ले लिया तो प्लस कर दोगे आप तो, आप तो क्या कर दोगे? प्लस कर दोगे, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला स्पेसिफिकली किसके लिए डिजाइन है? जब डी क्या हो आपका आरएचएस में बैठा हो, डी क्या हो आपका आरएचएस में बैठा हो और पॉजिटिव क्वांटिटी में बैठा हो। समझ आया? चलो let's take the Cartesian equation. Space वैसे बचा नहीं है बट मैं कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूं। मुझे बताओ कार्टेशियन फॉर्म में प्लेन की इक्वेशन कैसे गिवन होगी, बताना जरा। कार्टेशियन फॉर्म में कैसे गिवन होगी प्लेन की equation?
Plus B Y plus C Z
plus C Z, वैसे तो प्लस डी इक्वल टू ये प्योर फॉर्म है, लेकिन मैंने क्या कहा कि इस डी को आपको आरएचएस में रखना है और पॉजिटिव रखना है। तो आप इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म जो भी इक्वेशन गिवन हो, प्लेन की जो भी इक्वेशन गिवन हो, आप उसको इस फॉर्म में लेके जाएंगे इस टॉपिक के लिए। और ये भी मेक श्योर करेंगे कि डी पॉजिटिव हो। अगर वो नेगेटिव आता है तो इधर माइनस कर देना, उधर मत करना। अब यहां पे डी क्या है? एक ऐसा नंबर है जो उसकी डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन निकालने में हेल्प करेगा। स्मॉल डी तो है नहीं है। और एबीसी क्या है? उसके नॉर्मल वेक्टर के डायरेक्शन रेशियोज, ठीक है ना। अब बोलो ए डॉट एन कैप करोगे, ए क्या था? X one Y one Z one, Cartesian form में तो यही था, तो क्या होगा? डॉट करोगे तो ए इंटू एक्स वन, बोलो बोलो बोलो, yes yes yes, minus D, और डी उत्तर की साइड से पॉजिटिव फॉर्म में उठाना है, लेकिन इसका मतलब अल्टीमेटली ये नेगेटिव होना चाहिए इस फॉर्मूला में, समझ गए?
A X plus B Y one plus C Z one minus
Modulus divided by magnitude of n, yes, b square, that is it, that is it.
A square B Y plus C square.
This is the formula to find the distance between, distance between a point and a plane. Okay fine, समझ आया अच्छे से, ठीक है। तो लिखना क्या है वो बता दूं, नोट डाउन करवा दूं, मतलब स्क्रॉल अप करवा दूं, ठीक है ना। कुछ थोड़ा सा लेंदी सा अपन ने क्या, जब अपन नोट्स बनाएंगे तो थोड़ा ये सारी बात अभी मैंने रफली समझा दी, तो उसको थोड़ा ढंग से ही समझाऊंगा ना मैं, ठीक है। तो आओ, ये तो आपको डायग्राम बनाना है जिसमें आपको क्या करना है, ये ओरिजिन हो ही गया, यहां से ये डिस्टेंस तो डी है ही सही, यहां से लेके यहां तक ये डिस्टेंस तो डी है ही सही, यहां से लेके ये टोटल डिस्टेंस आपको क्या ले लेनी है, डी डैश। ओके, इस प्लेन को पाई ले लेना है, इस प्लेन को पाई डैश ले लेना है, ये point x one y one Z लेना है। अब आपको ए बी निकालना है, तो A B is as equal as N N dash. Yes, देखो एन तो मान लो इसका फुट ऑफ द perpendicular और एन डैश मान लो उसका, क्योंकि हर चीज वहां पे डैश में चलाई है अपन ने, तो एन डैश मान लो उसका foot of the perpendicular, fine. तो एन एन डैश निकालनी है, मानते हो, है ना। एन एन डैश किसके बराबर है, डी डैश माइनस डी के बराबर। ये चीज समझ में आई? चलो अब रीड आउट करते जाओ एक बार, स्क्रीन पे देखो बेटा, स्क्रीन पे देखो। Let pi be the plane, look at the screen बेटा, क्योंकि आपको नोट करना होगा तो आपको समझ में सब कुछ आना चाहिए। Let pi be the plane with the given vector equation, ठीक है ना। अब एक बार के लिए मैंने अजम्पशन वहीं से स्टार्ट किया कि मान लो इसी फॉर्म में गिवन है ना, r dot n cap equal to small d. तो ओ एन जो है Perpendicular वेक्टर है प्लेन पाई के, ओ एन मतलब जो ओरिजिन से मैंने बनाया, एन उसका फुट ऑफ द Perpendicular है, fine. N is the foot of the perpendicular drawn from the origin to the plane pi, same, ठीक है। तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ओ एन, मतलब इसके अंदर जो डी है वो क्या है बेटा, ओ एन, ओरिजिन से लेके जो फुट ऑफ द Perpendicular आया, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। एन कैप जो है इस ओ एन का यूनिट Vector है। N cap is the unit vector in the direction of vector O N ठीक है। ए जो है X one Y one Z one point है स्पेस के अंदर, जिसका पोजीशन Vector Vector ए मान लिया गया। तो अब अपने को निकालना क्या है? We are required to find the distance of the point A from the plane pi. यहाँ तक तो केवल क्वेश्चन प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन हुआ है कि ये प्रॉब्लम है हमारे सामने, ये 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 है, ये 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 है, और अब अपने को ये निकालना है। अब सॉल्यूशन स्टार्ट करें। सो सॉल्यूशन स्टार्ट करने के लिए हमने कंस्ट्रक्शन किया, we draw an another plane pi dash जो कि इससे पैरेलल है और ए पॉइंट से पास कर रहा है, तो ऐसा यूनिक Vector, ऐसा यूनिक प्लेन बनाया जा सकता है जो एक पॉइंट से पैरेलल और उसका नॉर्मल Vector डिफाइंड हो। ठीक है, तो अब मैंने क्या किया, perpendicular बना दिया ए से लेके B, from point A to point B, और वो बी जो है प्लेन पाई पे कहीं लाया कर रहा है, तो distance ए बी ही मेरी रिक्वायर्ड distance है, will be equal to the required distance of the point A from the plane. यानी कि अब आपको in short distance A B निकालनी है, ये आपका टारगेट हो गया ना। शॉर्ट कर दिया आपने प्रॉब्लम को, मैथमेटिकली डिफाइन कर दिया। अब दो प्लेन पैरेलल हैं तो दोनों का नॉर्मल Vector सेम है, है कि नहीं है? तो since the two planes pi and pi dash are parallel, their normal vectors are same in direction. भाई मैग्नीट्यूड अलग अलग हो सकता है, डायरेक्शन तो सेम है ना, तो दोनों का एन कैप सेम है एक तरीके से, दोनों का एन कैप सेम है। जो ठीक है, आगे क्या लिखा फिर हमने, सो हमने क्या किया, जो इसका नॉर्मल Vector था उसी को बढ़ा दिया, सेम है ना, मैग्नीट्यूड अलग है मैं मानता हूं, उसके नॉर्मल Vector का मैग्नीट्यूड ओ से लेके एन डैश तक है, इसका ओ से लेके एन तक है, डायरेक्शन तो सेम है, एन कैप तो सेम है दोनों का। Okay, so we extend the normal vector O N of the plane pi to O N dash, which becomes the normal vector to the plane pi dash. इसका भी नॉर्मल Vector बन गया भैया, very good. So the unit vector n cap will be same for both. अभी अभी जो मैं बात की वही की वही लिखी हुई है कि इसका नॉर्मल Vector ये है, इसका नॉर्मल Vector ये है, यूनिट Vector तो दोनों का एन कैप ही चलेगा, डायरेक्शन यूनिट Vector का मतलब ही डायरेक्शन होता है, डायरेक्शन तो दोनों की सेम होगी। ठीक है, now what, so what, now the equation of the plane pi dash निकाल रहा हूं मैं, मैंने कहा था ना उसकी इक्वेशन की निकाल, अगले वाले प्लेन की इक्वेशन निकालने की जरूरत होगी। तो प्लेन पाई डैश के बारे में क्या क्या गिवन है, एक तो पॉइंट ए से पास करती है, पोजीशन Vector ए है उस पॉइंट ए का, और unit normal vector n cap. ठीक है, तो आर माइनस ए और एक नॉर्मल Vector चाहिए होता है, वो यूनिट फॉर्म में गिवन हो या ना गिवन हो उससे मतलब नहीं है, पर गिवन होना चाहिए, गिवन है इक्वल टू जीरो, राइट। इसको करा मल्टीप्लाई तो R dot N cap minus A dot N cap, इसको मैंने उधर लेके गया, यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करने की कोशिश करी, क्या पता करने के लिए, इसकी distance from the origin, उस प्लेन की distance from the origin. तो यहाँ से ये कन्वर्ट होकर ऐसे आ गया। देखो comparing the equation of the plane pi dash with the standard form of the plane in normal, जो प्योर नॉर्मल फॉर्म होती है वो ऐसे बनती है, डी होती है लेकिन डी हो चुका है यूज, तो डी डैश लिख दिया मैंने, तो डी डैश की वैल्यू ये, यानी कि इस दूसरे वाले प्लेन की distance from the origin ये है, ये है ए डॉट एन कैप। अब इस distance में उस distance को माइनस करके मैं A B distance, we get the distance D dash from the origin to the plane pi dash equal to this, that is d dash equal to this. It is clear, very much clear that distance AB is distance NN dash minus distance ON dash. ठीक है ना, माइनस uh, दो बार क्यों लिखा है मैंने, माइनस distance वन, एक मिनट रुको, distance NN dash, NN dash, अच्छा sorry, distance AB equal to distance NN dash और distance N N dash equal to O N dash minus O N अच्छा O N dash is D dash and O N is D very good okay so O D dash आपने ये निकाल ही लिया। तो वैसे तो ये पैटेंट फॉर्मूला है, बस प्रॉब्लम एक ही है कि हमको इक्वेशन उस फॉर्म में गिवन ना हो तो क्या करें? तो इसलिए इसको मैग्नीट्यूड एन से डिवाइड तो मैंने क्लियर कट लिखा है, मुझे अच्छे से याद है। Since it is not necessary that the equation of the plane pi will always be given in the normal form, भाई एन कैप वाली होती है नॉर्मल फॉर्म है ना? तो if it is given in the form r dot n vector equal to d, we divide vector n and d दोनों को by magnitude of vector n to convert it to the normal form. So the distance of the point A from the plane pi, जिसकी इक्वेशन ये गिवन है, यानी उस Point A की दूरी इस ऐसे प्लेन से जिसकी इक्वेशन ये गिवन है, ना कि एन कैप वाली गिवन है, वो distance same to same वही फॉर्मूला यूज़ हो जाएगा but divided by magnitude of n हो जाएगा। That is it that is okay समझ आया? सो Cartesian फॉर्म में चलते हैं। अब यहाँ पे गलती है। Let the Cartesian equation of the plane pi be given is this बताओ इक्वल टू डी आएगा डी शुड बी पॉजिटिव है ना? तो दोनों को मेंशन कर देता हूँ, गलती को सही कर देते हैं। क्योंकि उस फॉर्म में क्या है डी एल एच एस में क्या है डी नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकता है। तो फिर आप माइनस करो तो वो प्लस ना हो जाए, है ना? तो इक्वल टू क्या कहा मैंने? D first of all D ठीक है ना? ब्रैकेट में मैं मेंशन कर देता हूँ कीपिंग डी पॉजिटिव राइट यहाँ पे आप स्पेसिफिकली डी को पॉजिटिव रख लेता है ना? उसके लिए आपको क्या करना होता है, आप भली बात ही जानते हैं ना? कीपिंग डी पॉजिटिव ठीक है? Okay now the distance of the point this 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 अब आपने मेरे को डिराइव करके मैंने आपको बता दिया तो उसमें कन्वर्ट करने की ज़रूरत है नहीं। ये फॉर्मूला बन गया, बताओ A X one plus B Y one plus C Z one minus D equal to ठीक है, बताओ यहाँ तो कोई डाउट नो अब इसको प्रूव करने की आपकी बुक में सेकंड अप्रोच गिवन है, उसको फटाफट से रफली सीखेंगे, फटाफट से, है ना? ठीक है? एक फॉर्मूला ये बना फाइनल वैसे तो ये ये जो अप्रोच है, ये सफिशिएंट है और फॉर्मूला उससे भी यही बन के आएगा। फॉर्मूला उससे भी ये बन के आएगा ना। देखो अप्रोच नंबर टू क्या कहती है, देखो। देखो, ये प्लेन है, दिख रहा है? इसको इसी प्लेन में समझ लेते हैं। ये प्लेन है, दिख रहा है बेटा? ये पॉइंट है। दूरी बताओ दूरी बताओ मतलब ये डी बताओ, Perpendicular दूरी बताओ, प्लेन पाई है, ये डी बताओ, ये मानते हो आप? ठीक है, मैंने क्या करा, ये ये डी है, चलो ठीक है। मैंने इस प्लेन, ये प्लेन गिवन है तो प्लेन का नॉर्मल वेक्टर भी गिवन है गिवन है तो मैंने उसका नॉर्मल वेक्टर बना दिया। अब नॉर्मल वेक्टर ये होगा, ऐसा तो किसी ने नहीं कहा ना, ये तो वो दूरी है जो निकालनी है, नॉर्मल वेक्टर तो कहीं से भी जा सकता है क्योंकि नॉर्मल वेक्टर गिवन है, गिवन है वही है, ऐसा थोड़ा है। तो मैंने नॉर्मल वेक्टर ये बना दिया, बना दिया। अब नॉर्मल वेक्टर का जो फुट ऑफ़ the perpendicular है पी, ये पी वो आर्बिट्रेरी पॉइंट हो सकता है जो अपन लेते हैं इक्वेशन से निकल के, तो उसको मैंने मान लिया एक्स वाई जेड और क्यू है X one Y one Z one. अब आपको क्या निकालना है, ये डी निकालना है। आप मानते हो ये डी पी एन, इसको मान लो मैं कुछ पॉइंट मार्क कर दूँ, पी आर मार्क कर दूँ, इसके बराबर होगा, ये जो डी है पी आर के बराबर होगा क्या बताओ? अरे मान जा, हाँ अब देखो ये जो डी है, स्मॉल डी है, ये पी आर के बराबर होगा मानते हो? और मुझे बताओ पी आर किसके बराबर होगा, सोच के बताओ।
इसको इमेजिन करो, इसको इसको इसको। लेट्स एक वेक्टर जा रहा है, वेक्टर एन गिवन है गिवन है, और मुझे क्या दूरी निकालनी है, इस वेक्टर पे इतनी दूरी निकालनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, पी से लेकर आर तक दूरी निकालनी है, और मुझे पी क्यू डिफाइंड है, आपको कहाँ डिफाइंड है, बिल्कुल डिफाइंड है, x minus x one, x one minus x, y one minus y और जेड डिफाइंड है ना, डिफाइंड है कि नहीं है, ये डिफाइंड है मेरे पास, ये क्यू है, ठीक है। तो क्या P R,
अब देखो P Q minus R Q करना पड़ेगा।
P Q minus, P Q minus R Q करना पड़ेगा पी आर निकालने के लिए। तो आर क्यू कहाँ से लाओगे, आर क्यू निकालने का कोई चारा ही नहीं है, आर के थोड़ा कोऑर्डिनेट्स गिवन है। सुनो, क्या ये डिस्टेंस वेक्टर पी क्यू का वेक्टर एन पे प्रोजेक्शन है क्या? इस वेक्टर पी क्यू की इस वेक्टर एन पे इतनी ही तो परछाई पड़ रही है, है कि नहीं है? तो प्रोजेक्शन कैसे निकालते हैं? वेक्टर पी क्यू का projection on vector N, on vector N. Vector P Q क्या है? X one minus x one minus x i cap, ठीक है ना, प्लस बोलो, बोलते जाओ, y one minus y j cap, आगे z one minus z k cap, very good, यही तो है।
Into N
अब, अब इसका प्रोजेक्शन चाहिए वेक्टर एन पे, तो जिसका प्रोजेक्शन चाहिए होता है उसका कैप चाहिए होता है, उसका कैप चाहिए होता है, है ना। तो वेक्टर एन तो आपको गिवन होगा ना एबीसी की फॉर्म में, A I cap B Z cap, तो डॉट प्रोडक्ट किससे कराऊँगा बताओ, A I cap plus B J cap plus C K cap, और उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कराऊँगा प्रोजेक्शन के लिए, तो डिवाइडेड बाय ए स्क्वायर, मतलब ये चीज इससे मल्टीप्लाई होकर डिवाइड हो जाएगी किससे, A square B square C का। फॉर्मूला का डिनोमिनेटर पार्ट तो एज इट इज मिल गया, न्यूमरेटर भी मिल जाएगा। देखो मल्टीप्लाई करो, डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो क्या करोगे, ए इंटू बोलो A into x one minus x plus आगे बोलो B into y one minus y plus आगे बोलो C into z one minus Z, और डिवाइडेड बाय ये वाली चीज तो आई जाएगी ना, है ना, ये तो आई जाएगी। सर अभी भी नहीं बना सेम फॉर्मूला तो बन जाएगा। अब करो वन टू वन मल्टीप्लाई, बोलो ए इंटू एक्स वन क्या होता है, ए एक्स वन होता है, होता है क्या बोलो खुशी, ए इंटू एक्स वन क्या बनेगा, ए एक्स वन, कहाँ लिखूं, यहाँ लिख देता हूँ, देखना ध्यान से, A x one minus A x, चलो एक काम करो उसको बाद में लिखो, एक एक टर्म पहले लिखो और दूसरी दूसरी टर्म बाद में लिखूँगा, A into x one B into y one C into Z, पहले लिख दूँ क्योंकि फॉर्मूला वैसा ही है ना, y one C Z one. अब सुनो, minus A x
A X plus B Y plus C Z equal
minus B Y and minus C Z, अब इसकी वैल्यू तो डी है ना, अरे इक्वेशन क्या थी, A x plus B Y plus C Z equal to D से स्टार्ट किया था ना अपन ने, इस फॉर्म में कन्वर्ट करके where D should be positive. तो अगर मैं सबका माइनस कर दूँगा, minus A x minus B Y minus C Z minus D होगा, तो इस पूरी चीज की जगह माइनस डी लिख सकता हूँ, लिख दो।
Minus D divided by वही डिवाइडेड मतलब इस चीज़ को हटाओ, है ना? Divided by root of A square plus B square plus C square और अगले स्टेप में मैं क्या कर दूँगा, इस पूरी चीज़ की जगह माइनस डी लिख दूँगा तो फॉर्मूला वही बन जाएगा, जैसा हमारा original formula so approach to थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है और ज़्यादा यूजफुल इतनी नहीं है जितनी वो, वो तो बिल्कुल सरल सी अप्रोच थी Parallel Planes के बीच में डिस्टेंस निकाल लिया। और पता है फ़र्स्ट अप्रोच से दो Parallel Planes के बीच का डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला ही मिल गया जो अगला टॉपिक है। पहली अप्रोच से मिल गया। ठीक है D dash minus D D dash minus D होगा नहीं होगा? और अगर आपको क्लियर कट गिवन है दोनों Parallel Vector Planes हैं तो दोनों का एन कैप बराबर है। तो दोनों का डी डी निकाल लो डिफरेंस कर लो that's it खत्म कहानी। ओके चलो तो नेक्स्ट टॉपिक वही है हमारा distance between two parallel planes the last topic of the exercise of the chapter ठीक है? इसके लिए क्या नोट करना है? The given plane pi be parallel to this equation of plane pi आपको इस फॉर्म में गिवन होगा या फिर इस फॉर्म में गिवन होगा। या तो इस फॉर्म में गिवन होगा या फिर या तो आपको इस फॉर्म में गिवन देगा वो, या इस फॉर्म में गिवन देगा, और तो कौन सी फॉर्म है? ठीक है? अब पी एक्स वाई जेड एक आर्बिट्रेरी पॉइंट पाई पे मान लिया पॉइंट क्यू आपको गिवन है पी क्यू निकाल लिया। पी क्यू निकाल लिया वेक्टर एन निकाल लिया। अब ये वेरी मच क्लियर है वेक्टर एन का मैग्नीट्यूड भी निकाल लिया। अब ये फिगर से क्लियर हो रहा है कि distance D of the point Q from the plane पे is equal to the projection of vector P Q ये ये आपको सोचना पड़ेगा। Projection of P Q on N ऐसे ही निकालूँगा P Q dot N divided by magnitude of vector N five formula ठीक है तो इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो minus A X plus A X plus B Y plus C Z की वैल्यू तो डी है। A X plus B Y plus C Z की वैल्यू डी है और माइनस माइनस लगा दो तो माइनस डी कुल मिला के फाइनली ऐसे माइनस डी बन के आ जाएगा। This is your final formula दोनों से एक ही फॉर्मूला निकल के आया। ठीक है बेटा? चलो the last topic distance between two parallel planes distance between two parallel planes hmm exercise में कुछ भी नहीं है, सब फॉर्मूले आते हैं तो सीधे फॉर्मूला एप्लीकेशन है अब तो है ना? और फॉर्मूला के Derivation इसलिए करा था याद हो जाएगा, है ना? थोड़ा बहुत इधर उधर की चीज़ें बस। देखो बेटा, दो Parallel Planes हैं। दो Parallel Planes हैं। तो दो Parallel Planes की इक्वेशन कैसे कैसे गिवन होगी वो बता दो। आपको मैंने ये चेक करना भली बात ही सिखाया है कि parallel perpendicularity between two planes and parallel होना टू प्लेन्स के बीच में कैसे चेक करते हैं। एंगल बिटवीन टू प्लेन्स कल सिखाया था तो मैंने क्या कहा था, दो प्लेन्स पैरेलल कब होते हैं और दो प्लेन्स पर बताया था। तो मुझे बताओ, ये पाई वन, ये पाई डैश है, मतलब पाई वन मान लो तो इसकी इक्वेशन बोलो कैसे होगी? वेक्टर आर एक बार एन कैप में मानो, फिर एन में क्या होगा वो भी देख लेंगे अपन, है ना? एक बार एन कैप में मानो इक्वल टू डी, ठीक है, इसकी बोलो pi two vector R dot N cap equal to D. अब इसको वन वन टू टू मानने की बड़ी इच्छा कर रही है, कर रही है। मुझे एक चीज़ बताओ, अगर दोनों पैरेलल हैं तो वन टू क्यों मानना?
तो दोनों का एन तो दोनों
एन कैप तो दोनों का बराबर है है कि नहीं है? और नहीं है तो कॉमन निकालने कुल के बराबर किया जा सकता है। सेम प्रोपोर्शन कल बताया था शायद मैंने कि when two planes are parallel a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2 equal to some non zero scalar lambda या फिर ऐसे बताया था कि एक का नॉर्मल वेक्टर दूसरे के नॉर्मल वेक्टर का लैम्डा टाइम्स लिखा जा सकता है तो लैम्डा कॉमन ले लूँ तो एन कैप एन कैप बराबर निकाला जा सकता है। कॉमन लेके डी में दे देना ना तो उसकी डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन आ जाएगी, इसकी डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन आ जाएगी। अब इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, मान लो वही सेम चीज़, ये ओरिजिन से d1 टाइम्स दूर है, ये ओरिजिन से d2 टाइम्स दूर है तो d2 minus d one that's it अभी अभी अपन ने उस अप्रोच से निकाल ही लिया, ये वाली डिस्टेंस ही तो चाहिए। तो डिस्टेंस कह दूँ उसको मैं d कह दूँ कैपिटल डी कह दूँ या स्मॉल डी कह दूँ, क्या हो जाएगा? मैग्नीट्यूड ज़रूर ले लेना क्योंकि माइनस में नहीं आता है तो d2 two minus D one घूम फिर के बात वही आती है, सर आपको क्या सपने आ रहे हैं क्या? ये ये इस फॉर्म में गिवन है। मैं मानता हूँ ये इस फॉर्म में गिवन होगी, ये लो अब करो। कैपिटल डी वन यहाँ पे ये इस फॉर्म में गिवन होगी कि वेक्टर आर डॉट एन
तो D divided by vector minus D
तो क्या कर दूँगा? फॉर्मूला बन जाएगा capital D two minus capital D one divided by जो इनका नॉर्मल वेक्टर का मैग्नीट्यूड है। क्योंकि इसको इसको कन्वर्ट करने के लिए मैग्नीट्यूड ऑफ़ एन से तो डिवाइड कर रहा है तो फॉर्मूले को कर दो, उसको कर दो, इससे अच्छा फॉर्मूले को कर दो। So this is the final this is the final equation Cartesian form में क्या होगा? Cartesian फॉर्म में कुछ ऐसा होगा कि एक की इक्वेशन गिवन होगी a x plus b y plus c z equal to D one और दूसरे की a x b y c z में चेंजेस ही नहीं आएगा। और अगर आता है तो दोनों प्रोपोर्शनल तो होंगे। होंगे तो आप कॉमन ले लो आके, इनको सेम एबीसी बना सकते हो। लेट से इधर आया two x plus three y plus four z equal to ten और इधर आया मान लो four x plus six y plus eight z equal to fifteen. आपको अगर सर आप तो कह रहे थे दोनों का एबीसी बराबर आएगा, कहाँ आ रहा है बराबर? बेटा बराबर नहीं आएगा तो प्रोपोर्शनल तो आना ही पड़ेगा, तभी तो प्लेन्स पैरेलल होंगे। तो आप इसमें से टू कॉमन ले लो, इसमें से टू कॉमन ले लो तो two x plus three y plus four z और टू उधर भेज दो फिफ्टीन बाय टू। अब तो दोनों बराबर हो गए, इन दोनों का गैप करो, खत्म कहानी। ठीक है इक्वल टू डी टू कुल मिला के दोनों की इक्वेशन इस फॉर्म में रिड्यूस रिड्यूसेबल है। Just do this just do this और divided by magnitude of n का मतलब है नहीं, इसमें डिवीज़न नहीं आएगा, इसके मैग्नीट्यूड से भी डिवाइड होगा।
नीचे वाले की कोऑर्डिनेट्स x1 y1 z1 मानने पड़ेंगे तो फिर कोऑर्डिनेट थोड़ा से मोटे पॉइंट्स
क्या कह रहे हो फिर से कहो?
जैसे अपन फ़र्स्ट वाले प्लेन को ये मान रहे हैं कि ये एक पॉइंट से गुजर रहा है तो x y z और दूसरे वाले प्लेन
एक्स वाई जेड से मैं उस फॉर्म में पासिंग थ्रू वन पॉइंट में लेके नहीं जा रहा हूँ, मैं तो इसमें लेके जा रहा हूँ। इसमें क्या होता है कि ओरिजिन से ये नॉर्मल वेक्टर है और ये एक ऐसा नंबर है जो उसकी डिस्टेंस निकालने में मदद करता है, ठीक है ना। पासिंग थ्रू पॉइंट की बात ही नहीं कर रहे ना अपन तो, अपन तो किसी भी प्लेन का ओरिजिन से नॉर्मल वेक्टर बनाया जा सकता है ना, उसकी इक्वेशन गिवन है, किसी भी प्लेन की इक्वेशन गिवन है तो ओरिजिन से उसके नॉर्मल वेक्टर को आप डिराइव कर सकते हो, कर सकते हो उसके एबीसी को देखते हुए, ठीक है, उसके एबीसी को, तो वो डिराइव कर दिया मैंने, ठीक है। सो अब क्या हो जाएगा, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कार्टेशियन फॉर्म में फॉर्मूला बोलो, D two minus D one का मॉडुलस, या तो D one minus D two होगा या D two minus D one, जैसे भी होगा, divided by A square B square C, magnitude क्या हो जाएगा, A square B square C square का सम करो, this is it, this is it, ठीक है। चलो देखते हैं क्या कहता है ये। Let the two parallel planes be pi one and pi two be given in their normal forms. ये नॉर्मल फॉर्म्स गिवन है, नॉर्मल फॉर्म्स नहीं गिवन होगी तो फिर देखेंगे। और वैसे है ना, किसी भी क्वेश्चन में आप नॉर्मल फॉर्म में प्योर नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट पहले ही कर सकते हो, अगर आपको बाद में प्रॉब्लम पहले ही कर दो, है ना। देन द डिस्टेंस डी, अब इन दोनों के बीच की डिस्टेंस स्मॉल डी मान लीजिए simply, between these two parallel planes is given by D one modulus of D one minus D two, और अगर आप उसमें गिवन है तो ज्यादा इसका क्लैरिफिकेशन यहाँ पे नोट्स में नहीं करना, ठीक है, या तो ऐसे या फिर ऐसे, ठीक है बेटा, ओके, ठीक है ना, समझ आ गई बात। देखो एक चीज और समझो बेटा, vector R dot vector N equal to D और A x plus B Y plus C Z plus D equal to zero में ये और ये डी बराबर नहीं होते, कभी भी याद रखना, ये और ये डी सेम डी नहीं होते। इस, इस इक्वेशन में तो ये डी इस इक्वेशन की कांस्टेंट टर्म है और उसमें एक ऐसा नंबर है जो स्मॉल डी निकालने में मदद कर रहा है, समझ में आई बात। तो जब हम इस वाले डी की बात कर रहे हैं तो थोड़ी हमारी अप्रोच चेंज हो जानी चाहिए, या तो फिर आप इस इक्वेशन को ऐसे रखो, कैसे, A x plus B Y plus C Z equal to capital, अब ये दोनों बराबर हैं, अब ये दोनों एक ही चीज है, बस आप दोनों को पॉजिटिव रख लो, इधर भी पॉजिटिव रख लो और इधर भी पॉजिटिव रख लो। तो इसके आगे आप इसकी कार्टेशियन फॉर्म लिखी हुई नहीं है, so please add that also. शायद बुक में भी गिवन नहीं थी इसलिए उस टाइम नहीं लिखवाई होगी, बट अभी अपन ने डिराइव कर ही ली है, तो why not to write that. कैसे लिखोगे बोलो, D one minus D two same करोगे, इसका तो modulus divided by Cartesian form ही तो है, ये क्या है, अरे वेक्टर फॉर्म नहीं लिखी <laughs> वेक्टर फॉर्म नहीं लिखी, तो अब वेक्टर फॉर्म लिख लो, magnitude of vector, magnitude of vector, ठीक है, ठीक है, done.
ये पैटर्न नहीं बोला
So that is it, we are done totally and we will start the exercise anyhow tomorrow. कितने क्वेश्चन है एक्सरसाइज में? बस 14 क्वेश्चन, दैट्स इट।
नहीं ज़्यादा।
तो ये तो एक या दो दिन में हो जाएगी, फिर मिसलेनियस स्टार्ट कर देंगे। चलो ठीक है, इजी दिखाई दे रही है exercise. Okay, thank you so much for listening to us. Have a nice day, keep learning and bye.